सत्संग के बारहवें भाग को प्रारंभ करते हैं। पूज्य स्वामी रामसुखदास जी कहते हैं, नवधा भक्ति से प्रकट होने वाली प्रेम लक्षणा भक्ति है। रागात्मिका भक्ति राधा जी की और रागानुगा भक्ति जीवों की मानी जाती है, पर जीवों की भी रागात्मिका भक्ति हो सकती है। ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग दोनों ही आदरणीय हैं, कल्याण करने वाले हैं। कीर्तन में जो आनंद आता है वह विषयों से होने वाला नहीं है। भगवान जिस रूप में आए उसी रूप के अनुसार उनकी पूजा करो। भीष्म जी ने बाणों से भगवान की पूजा की थी। जैसा देव वैसी पूजा। भगवान आतताई रूप से आ जाएं तो उनकी पूजा भी वैसी ही करो, इससे भगवान बड़े प्रसन्न होंगे। हाँ, हृदय में द्वेष वैर भाव नहीं होना चाहिए। आतताई को मारने का पाप नहीं लगता, ऐसा शास्त्र में आया है। मारना उसको पाप से बचाना है। जैसे फोड़े को चीरकर या खराब अंग को काटकर डॉक्टर रोगी को ठीक करता है। जागृत अवस्था में वृत्ति न बाहर हो न भीतर हो, वह जागृत सुषुप्ति है। जागृत सुषुप्ति साधन है जिससे संसार के साथ संबंध विच्छेद हो जाता है। निरपेक्ष तत्व में न जागृत है न सुषुप्ति है, अपितु नित्य जागृति है। संसार को सत्ता और महत्ता देने से नित्य जागृति का अनुभव नहीं होता। परमात्मा की प्राप्ति नित्य प्राप्त की प्राप्ति है। संसार की निवृत्ति नित्य निवृत्ति की निवृत्ति है। जैसे बर्फ के घड़े को पानी से भरकर समुद्र में छोड़ दें तो पानी के सिवाय कुछ नहीं है, ऐसे ही एक परमात्मा के सिवाय कुछ नहीं है। बाहर भीतर सब जगह एक परमात्मा ही परिपूर्ण है। दही और मक्खन अलग-अलग होते हुए भी दिखाई नहीं देते, परंतु जब मक्खन को दही से अलग कर देते हैं तब फिर वे मिलते नहीं।
शीघ्र भगवत प्राप्ति चाहने वाले को देरी से प्राप्ति होती है और सुगमता से भगवत प्राप्ति चाहने वाले को कठिनता से प्राप्ति होती है। भगवत प्राप्ति किसी उपाय अथवा साधन से नहीं होती। भगवान किसी साधन के वशीभूत नहीं हैं। वस्तु जिस मूल्य से मिलती है उससे कम मूल्य की होती है। भगवान से अधिक मूल्य वाली कोई वस्तु है ही नहीं जिससे भगवान मिल सकें। भगवान के बिना रह न सकें, ऐसी व्याकुलता से भगवान मिलते हैं। बालक के रोने से मां आ जाती है तो मां रोने के वश में नहीं है, अपितु मां से आए बिना रहा नहीं जाता। यह मां की दया है। व्याकुलता तभी होगी जब भगवान के सिवाय किसी भी चीज की कामना हमारे अंदर न हो। बालक केवल मां को ही चाहे, खिलौने से भी राजी न हो, तब मां आती है। भगवान अत्यंत नजदीक हैं। छह महीने के बाद ध्रुव जी का जो भाव हुआ वह पहले होता तो पहले ही भगवान मिल जाते। भगवान मैंपन से भी अधिक नजदीक हैं। भगवान से रहित कोई चीज है ही नहीं इस संसार में। जिन वस्तुओं को आपने अपना मान रखा है वही तो बाधक हैं। हम लोग मिश्री के पहाड़ पर बैठे हैं, पर मन में नमक पकड़ रखा है। ज्ञान और भक्ति की चर्चा तो बहुत होती है, पर कर्मयोग की नहीं होती। कर्मयोग को जानने वाले बहुत कम हैं। यह केवल अभी की बात नहीं है, पहले भी ऐसी बात थी। सकाले नेह महता योगो नष्टः परंतपा। ज्ञान के बाद जो भक्ति होती है वह बहुत विलक्षण होती है। मद्भक्तिम लभते पराम, मेरी पराभक्ति को प्राप्त होता है। नवधा भक्ति तो अपरा भक्ति है, साधन भक्ति है, परंतु पराभक्ति साध्य भक्ति है। यह प्रेम लक्षणा भक्ति है, पर इस तरफ ध्यान कम है।
पराभक्ति की प्राप्ति ज्ञान होने पर भी होती है, पहले भी होती है, परंतु साधक को संतोष नहीं करना चाहिए, चाहे किसी मार्ग से चले। संसार में असंतोष नहीं करना चाहिए। अपने को ज्ञानी या भक्त न मानकर साधक ही मानना चाहिए। कहीं अटकना नहीं चाहिए। ज्ञान, भक्ति आदि किसी साधन को नीचा नहीं मानना चाहिए। दूसरों की निंदा, तिरस्कार करने वाला वास्तव में अपने ही साधन में बाधा लगाता है। संसार की भी निंदा न करें, अपितु उसका त्याग, संबंध विच्छेद करें। मनुष्य में तीन शक्तियां हैं, करने की शक्ति, जानने की शक्ति और मानने की शक्ति। इसलिए योग भी तीन हैं, कर्मयोग, ज्ञान योग और भक्ति योग। तीनों योग मार्गों से कृतकृत्यता, ज्ञात ज्ञातव्यता और प्राप्त प्राप्तव्यता हो जाती है। तीनों स्वतंत्र साधन हैं। स्वर्ग में भी दुख मिलता है और नरक में भी सुख मिलता है। स्वर्ग और नरक में सब कर्म नहीं कटते, सब पाप पुण्यों का क्षय नहीं होता। रूप में सुंदरता की और नाम में संख्या की मुख्यता होती है। भगवान का नाम और रूप दोनों ही विलक्षण हैं। परमात्मा प्राप्ति के एक निश्चय में बड़ी भारी शक्ति है। क्षिप्रम भवति धर्मात्मा शश्वत शांतिम निगच्छति। निश्चय करने मात्र से बहुत सारे पापों का नाश हो जाता है, परंतु भोग और संग्रह में आसक्ति होने के कारण एक निश्चय नहीं होता। पराभक्ति, प्रेमा भक्ति होने पर कौन प्रेमी है और कौन प्रेमास्पद है, इसका पता ही नहीं चलता। खास ज्ञान है विवेक ज्ञान। यह विवेक ज्ञान केवल तत्व प्राप्ति के लिए हो तो यह साधन ज्ञान है। शरीर संसार एक है और आत्मा परमात्मा एक है। शरीर को संसार से अलग मानना और संसार को शरीर से अलग मानना अज्ञान है। संसार से मिली वस्तु से संसार की सेवा करनी है हमें। पदार्थों से सेवा करने से ममता मिटती है और शरीर से सेवा करने से अहमता मिटती है। विवेक ज्ञान साधन ज्ञान है और तत्वबोध साध्य ज्ञान है। मोटर के प्रकाश की तरह प्रत्येक कार्य में विवेक आगे रहता है। यदि विवेक के अनुसार कार्य किया जाए तो वह विवेक तत्वबोध तक पहुंचा देता है। सत्संग और सत्य शास्त्र से विवेक बढ़ता है, पर उसके अनुसार आचरण करने से वह ठोस होता है। विवेक ही गुरु है, जिसके द्वारा विवेक मिलता है वह भी गुरु हो जाता है। अपनी जानकारी दूसरों के काम तो आए, पर अपने काम ना आए, यह गलती है। वेदों में, शास्त्रों में गाय की बड़ी महिमा आई है। जनेऊ संस्कार में पंचगव्य काम आता है। आयुर्वेद में कई दवाएं भी गौमूत्र, छाछ आदि से बनती हैं। गौमूत्र से दमा आदि कई रोग शांत होते हैं। इसलिए गौ सेवा व गोरक्षा करनी चाहिए। मैं भगवान का हूं, भगवान मेरे हैं, इसके लिए कोई उपाय नहीं होता। यह बात स्वयं से मानने की, स्वीकार करने की है। जो कभी योगी कभी भोगी बनता है, वह भोगी ही रहता है। योगी की खास बात है, सुख भोग का उद्देश्य उसमें नहीं रहता। पक्का निश्चय हो जाए कि मुझे परमात्मा की प्राप्ति ही करनी है, तो वह योगी हो जाता है। जितनी दृढ़ता होगी उतनी जल्दी योगी होगा व्यक्ति। अनुकूलता प्रतिकूलता में राजी नाराज होना साधक के लिए खास बाधक है। राग द्वेष ही हमारे असली शत्रु हैं। राग ठंडक है, द्वेष गर्मी है, दोनों से ही खेती जल जाती है। भोगी योगी नहीं होता, प्रत्युत रोगी होता है। भोगे रोग भयम, जो हर समय सावधान रहता है वही साधक होता है। गीता का योग सबसे श्रेष्ठ है। समत्वम योग उच्यते।
मेरे तो गिरधर गोपाल, दूसरों न कोई। यह शरणागति का साधन है और दूसरों न कोई, यह इसकी दृढ़ता के लिए है। एक भगवान की तरफ वृत्ति रहे, यह अनन्यता है। भगवान के किसी भी रूप का आश्रय भगवान का ही आश्रय है, अन्य का आश्रय नहीं है। संसार का आश्रय ही अन्य का आश्रय है। इस अन्य के आश्रय के त्याग की आवश्यकता है। ज्ञान होना दोषी नहीं है, उसमें आकर्षण होना दोषी है। अच्छे बुरे का ज्ञान होना दोषी नहीं है, उसमें राग द्वेष होना दोषी है, मन का लगाव दोषी है। यहाँ प्रिय अप्रिय का तात्पर्य ज्ञान होना है, अर्थात अनुकूलता प्रतिकूलता का ज्ञान मात्र। अनुकूलता प्रतिकूलता में हर्षित और उद्विग्न होने से हम फंस जाते हैं। गीता में आया है, कर्मेंद्रियाणि संयम्य य आस्ते मनसा स्मरन् इंद्रियार्थान विमूढ़ात्मा मिथ्याचारः स उच्यते। जो कर्मेंद्रियों, संपूर्ण इंद्रियों को हठपूर्वक रोककर मन से इंद्रियों के विषयों का चिंतन करते हुए बैठता है, वह मूढ़ बुद्धि वाला मनुष्य मिथ्याचारी कहा जाता है। मिथ्याचारी की जो स्थिति है, वही स्थिति आरंभ में साधक की भी होती है, परंतु साधक का उद्देश्य परमात्मा प्राप्ति का होने से वह मिथ्याचारी नहीं है। मिथ्याचारी तो विषयों का चिंतन करता है, पर साधक के द्वारा न चाहते हुए भी विषयों का चिंतन होता है। विषयों का चिंतन करना दोष है, होना तो परवशता है। क्रिया एक दिखाई देने पर भी भाव में भेद है। एक चिंतन करता है, एक का चिंतन होता है। एक का उद्देश्य मान बड़ाई आदि का है, एक का उद्देश्य भगवान का है। भगवान भाव देखते हैं, नियत ठीक होनी चाहिए। सन्यासी के लिए कनक कामिनी का त्याग मुख्य है। गृहस्थ के लिए परधन और पर स्त्री का त्याग मुख्य है। सब विकारों के नाश का उपाय है सब में भगवत भाव करना।
जब भक्त का संपूर्ण स्त्री पुरुषों में निरंतर मेरा ही भाव हो जाता है, अर्थात उनमें मुझे ही देखता है, भगवान को ही देखता है, तब शीघ्र ही उसके चित्त में ईर्ष्या, दोष दृष्टि, तिरस्कार आदि दोष अहंकार सहित नहीं रहते। विकारों के नाश का दूसरा उपाय है, बिगरी जन्म अनेक की सुधरे अभई आजू, हो ही राम को नाम जपू, तुलसी तजी को समाजू। एक साधक ने स्वामी जी से पूछा, जीवन मुक्त में भी दोष दिखाई देते हैं महाराज जी, इसका कारण क्या है? तब स्वामी जी ने कहा, आपने उसको जीवन मुक्त मान लिया, यही तो खास कारण है। दूसरा कैसा ही हो, आप अपने जीवन को निर्दोष बनाएं। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई। यह मीराबाई का बहुत बढ़िया मंत्र है। भगवान का होकर भगवान का भजन करो, संसार का होकर नहीं। भगवान ही हमारे हैं, हमने अपनी मर्जी से जन्म नहीं लिया है, भगवान ने जन्म दिया है। आपके सामने छोटे भी चले गए, बड़े भी चले गए और समान अवस्था वाले भी चले गए। अतः आप तो मुफ्त में ही जी रहे हो, वह जीना भगवान के लिए कर दो। जो चीज कम होती है वह नष्ट होने वाली होती है। सच्ची चीज कम नहीं होती। विकार कम होते हैं तो वे मिटने वाले हैं। कन्हैया तो बहुत चतुर हैं, पर किशोरी जी बहुत भोली हैं। जो नित्य निरंतर प्राप्त है उसी को प्राप्त करना है। जो निरंतर जा रहा है उसी का त्याग करना है। संसार निरंतर अभाव में जा रहा है, उसका त्याग करने का अर्थ है उसकी इच्छा न रखना, उससे सुख न लेना। संसार नदी के प्रवाह की तरह निरंतर जा रहा है। जो निरंतर जा रहा है, मिट रहा है, उससे हमारा क्या मतलब सिद्ध होगा? संपूर्ण संसार जानने के अंतर्गत आ रहा है। वह ज्ञान संसार के भाव और अभाव दोनों का प्रकाशक है। उसमें हमारी स्वतः सिद्ध स्थिति है। नहीं को है मानने का नाम ही अज्ञान है। ज्ञान के अभाव का नाम अज्ञान नहीं है। यह मिट रहा है। इस मिटने को जो जानता है वह टिक रहा है।
एक श्रोता ने पूछा, यह सब जानते हुए भी संसार का आकर्षण न मिटने का कारण क्या है स्वामी जी? तब स्वामी जी ने कहा, संसार का आकर्षण न मिटने का कारण है नाशवान से सुख लेना। इसके लिए खास उपाय है दूसरों को सुख देना। बालक में साढ़े तीन अंगुल का ज्ञान होता है, इससे आगे साढ़े तीन हाथ शरीर का ज्ञान होता है, इससे आगे तीन जन्मों का ज्ञान होता है। भगवान सात्विक, राजसिक और तामसिक कर्म करते हुए भी निर्गुण रहते हैं। ब्रह्मा, विष्णु और शंकर अपना कार्य करते हुए भी निर्गुण हैं। जीवन मुक्त महापुरुष भी निर्गुण रहता है। गुणातीतः स उच्यते। मनुष्य में विवेक शक्ति विलक्षण है। जो मुक्ति काशी में मरने से होती है, वह मुक्ति हरेक मनुष्य कहीं भी कर सकता है। शंकर भी जिसको जपते हैं, वह राम नाम हम कलयुगी जीवों को मिल गया। यह कितने आनंद की बात है। अवध तहां जहां राम निवासु। जैसे जहां राम है वहीं अयोध्या है, ऐसे ही जहां कृष्ण है वहीं वृंदावन है। तीर्थ में बड़ी सावधानी से रहना चाहिए। यहां पुण्य भी बहुत होता है और पाप भी भयंकर होता है। इसलिए पहले लोग तीर्थ में दुकान नहीं करते थे। दुकानदार की हर समय यह भावना रहती है कि अनाज महंगा हो गया। दूसरों के हित के लिए कर्म करने से, ज्ञान से और शरणागति से, तीनों से सब पाप सर्वथा नष्ट हो जाते हैं। सत्संग का बारहवां भाग पूर्ण हुआ। शेष अगले अंक में।